Hello friends, welcome back on my channel. Friends, आज का हमारा वीडियो है करेंट अफेयर्स पे और ये वीडियो है 28 फरवरी का। तो फ्रेंड्स, जो भी करेंट अफेयर है इसका वो मैंने इसे क्वेश्चन के फॉर्म में कर दिया है, जो कि मॉक टेस्ट के रूप में भी आप इसे अगर आपने पीडीएफ पढ़ा हुआ है ऑलरेडी तो आप इसे टेस्ट कर सकते हैं अपना कि आपको कितना याद है या नहीं। तो बिना टाइम को वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है फंडामेंटल ड्यूटीज़ से रिलेटेड। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन है name the article and amendment act part related to fundamental duties, यानी फंडामेंटल ड्यूटीज़ से रिलेटेड जो आर्टिकल है, पार्ट है और अमेंडमेंट एक्ट है उसे आपको बताना है। तो ये कौन सा है आर्टिकल? तो आर्टिकल 51 ए, ये इस आर्टिकल से फंडामेंटल ड्यूटीज़ से रिलेटेड है। और पार्ट कौन सा है? तो पार्ट है फोर ए और इसकी अमेंडमेंट जो एक्ट है वो कब की है और कौन सी है? तो ये है बयालीसवां यानी फोर्टी टू अमेंडमेंट एक्ट और ये है साल हमारा, वो भी जोड़ना पड़ेगा। तो इसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि टेन जो थे, दस इंट्रोड्यूस किया गया था आपका बयालीसवां अमेंडमेंट एक्ट में, और जो ग्यारहवा है वो आपका इंट्रोड्यूस किया गया था एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट में। तो इसमें दोनों अमेंडमेंट एक्ट को आपको याद करना है और इसकी टाइमिंग है 2002। आपको ये दोनों याद रखना होगा क्योंकि एग्ज़ाम में कौन सा पूछ लिया जाएगा वो हमें नहीं पता है। तो अगर पूछा जाएगा पार्टिकुलर करके कि एलेवेंथ को कब ऐड किया गया था तो वो आपको एटी सिक्स्थ लिखना होगा। और अगर टेन पूछा जाएगा, जो टेन पहले से हैं तो वो कौन से अमेंडमेंट एक्ट के अंदर आते हैं, तो वो फोर्टी टू जो अमेंडमेंट एक्ट है उन्नीस सौ छिहत्तर इसमें आएगा। और आर्टिकल और पार्ट तो आपको रट ही लेना है क्योंकि इससे पहले भी जो क्विज़ हुई थी उसमें पार्ट से रिलेटेड और आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चंस थे। नेक्स्ट है the concept of fundamental duties are taken from which country, किस कंट्री से लिया गया है फंडामेंटल ड्यूटीज़ का कॉन्सेप्ट? तो ये लिया गया है रशिया से। और रशिया से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आपको पता होने चाहिए आपके, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देने वाले हैं तो, क्योंकि ये अभी काफ़ी चर्चा में है वॉर की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रेन, ये जो स्कीम है ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आती है, ये पहला सवाल है। और मिनिस्ट्री का क्वेश्चन भी मैंने जानबूझ के जोड़ा है क्योंकि इससे जो पहले टेस्ट हुए हैं उसमें मिनिस्ट्री के क्वेश्चंस भी काफ़ी थे और मिनिस्टर का नाम भी पूछा गया था। इस बार तो इस पीडीएफ में नहीं है, तो आपको सिर्फ कम से कम मिनिस्ट्री याद करनी है कि वो किस मिनिस्ट्री के अंदर आती है। तो ministry of women and child development के अंडर आती है ये स्कीम।
चाइल्ड डेवलपमेंट के अंदर। और ये कब तक इसे बढ़ा दिया गया है? तो 28 फरवरी 2022 तक इसे बढ़ाया गया, एक्सटेंड किया गया है। और ये इसके बेनिफिशियरी जो हैं उनकी एज कितनी होनी चाहिए? तो 18 इयर्स से कम होनी चाहिए। और ऐसे बच्चे जो ऑर्फेंड हैं, जिनके माँ बाप नहीं हैं या वो एडप्टेड है, तो वही एलिजिबल है इस स्कीम के लिए। और जब वो 23 इयर्स के हो जाएंगे तब उन्हें एक ही बार एक लंप सम यानी कि बहुत बड़ा अमाउंट जो कि 10 लाख है वो उन्हें मिलेगा। नेक्स्ट है डेलिमिटेशन यानी कि परिसीमन जो होती है उस कमीशन से रिलेटेड है। जो इससे पहले जो हमारा क्वेश्चन फरवरी का है करंट अफेयर है उसमें जम्मू एंड कश्मीर का डेलिमिशन से रिलेटेड क्वेश्चंस आया था। तो इसको मैंने पहला सवाल जो जोड़ा है वो है कि the act of fixing the limit of Lok delimitation है क्या? तो ये क्या है? Act of fixing limit of Lok Sabha and state assembly seats. जो लोकसभा और स्टेट असेंबली की सीट्स को फिक्स की जाती है उसी को डेलिमिटेशन कहते हैं। और ये किस मिनिस्ट्री के अंडर आती है? तो ये आती है हमारी यूनियन लॉ मिनिस्टर के मिनिस्ट्री के अंदर आती है ये डेलिमिटेशन। और इसके बहुत सारे हिस्टोरिकल चीज़ें भी बहुत सारी पूछी गई थी, जैसे कि पूछी जा सकती है, जैसे कि फर्स्ट डेलिमिटेशन जो है वो कब किया गया था? तो 1950 में, 50-51 में। और ये जो सजेशन है फर्स्ट टाइम डेलिमिटेशन का वो कब दिया गया था? तो ये सारे क्वेश्चंस आपको बिल्कुल अच्छे से याद होने चाहिए। और 4 टाइम्स जो है ये सेटअप किया गया था डेलिमिटेशन कमीशन जो है 1952, 1963, 1973 और 2002 में। और 1981 और 1991 के सेंसस के बाद से कोई भी डेलिमिटेशन नहीं हुई है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है करंट अफेयर का वो आपका इस तरह से आ सकता है कि एक्सरसाइज जो है ईस्टर्न ब्रीज फाइव सिक्स ये किसके किसके बीच हुआ था? तो इंडियन एयरफोर्स और royal air force of Oman के बीच। और ये कब से कब तक हुई है डेट? 21 से 25 फरवरी तक। और हुई कहाँ है? तो एयरफोर्स स्टेशन जोधपुर में। इससे टू क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट बनेंगे, ये किसके किसके बीच हुई है और ये कहाँ पे हुई है, ये दो क्वेश्चंस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है Doda Jammu and Kashmir brand product को लेकर। तो ये जो ब्रांड प्रोडक्ट है वो है लेवेंडर, जिसे कि डोडा ब्रांड प्रोडक्ट के रूप में डिज़ाइन डिज़ाइन पहचान दिया गया है। डोडा जो है वो क्या है, एक डिस्ट्रिक्ट है जम्मू एंड कश्मीर में, और पहले यहाँ पे खेती होती थी मेज की यानी कि मक्के की, लेकिन उसे उसके जगह अब लेवेंडर की की जा रही है, जिससे कि फार्मर्स जो हैं करीब पाँच सौ फार्मर्स जो हैं इनका इनकम को क्वाड्रपल्ड किया गया है, यानी चार गुना किया गया है। और जो लेवेंडर है उससे रिलेटेड जो रिवॉल्यूशन है उसे पर्पल रिवॉल्यूशन भी बोलते हैं, जो कि अरोमा मिशन के अंडर आता है। तो ये सब क्वेश्चन आपको याद होना चाहिए। और रशिया ने दो जो जगह है यूक्रेन का, दो दोनेत्स्क और लुसांक, इन दोनों को रिकॉग्नाइज़ किया गया किया है यूक्रेन का ही रीजन के रूप में। तो मैप से भी क्वेश्चंस आपके आ सकते हैं, इसलिए मैंने ये मैप दिया है। जैसे कि फर्स्ट जो हुआ था आपका क्विज़, तो उसमें नॉर्थ से साउथ तक का बोल दिया गया था कि आप सजा के बताइए, अफ्रीका का जो क्वेश्चन था। तो उस तरह से आपको जो मैप दिया गया है उसमें ज़्यादा तो नहीं, लेकिन लुसांक, डोनेत्स्क ये सब जो जगह है ये किस तरह से हैं नॉर्थ से साउथ की तरफ, एटलीस्ट उसके दाएं बाएं राइट लेफ्ट में कौन कौन से है वो आप देख लीजिएगा। और एक क्वेश्चन, एक जो मैप थी वो ओमान की थी, तो मैं उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन बता ही देती हूँ। तो ये जो मैप आप देख रहे हैं ये है ओमान का मैप। तो इसके नॉर्थ में क्या है, United Arab Emirates. North east में आप देखेंगे तो सऊदी अरेबिया है, इसके लेफ्ट साइड में है यमन, और इसके ऊपर है ईरान, और यहाँ है पाकिस्तान। तो इतना आपको पता होना चाहिए। फिर यहाँ कतर है, फिर बहरीन है, जिसे कि अगर आपको सजा के बोल दिया जाए कि लेफ़्ट टू राइट या फिर नॉर्थ टू साउथ अगर आप बताइए तो आप बता सकते हैं, या फिर ओमान के नॉर्थ में कौन सी कंट्री है तो आपको पता होना चाहिए इतना। और यहाँ पे इसके साथ लगा हुआ जो है सी, उसका नाम है अरेबियन सी। और यहाँ है गल्फ ऑफ ओमान, यहाँ पे है गल्फ ऑफ ओमान, इस जगह पे गल्फ ऑफ ओमान है, और यहाँ है पर्शियन गल्फ। तो ये सब जो वीडियो है उसमें भी दिया हुआ था, इसलिए आपको एटलीस्ट इतनी सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, हमारे वीडियोस के साथ अपडेटेड रहिए, और अगर हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन नहीं दबाया है तो उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारे नोटिफिकेशन आपके तक पहुंचते रहे। और हमारे Telegram channel को भी ज़रूर से ज्वाइन कीजिए, ताकि जो भी कुछ पीडीएफ वगैरह है मैं उसी में डालती हूँ तो वहाँ से आपको मिल जाए। और हमारे इस वीडियो को लाइक भी करें अगर पसंद आया हो तो, और शेयर भी करें। Thank you.